हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको free keyword research पे एक ऐसा टूल बताऊंगा जिसका एक्सटेंशन अगर आप अपने क्रोम में ऐड कर लोगे तो आपको जो है आराम से गूगल के पेज पे ही आप जो है आसानी से उसका सर्च वॉल्यूम, सीपीसी और कीवर्ड डिफ़िकल्टी ये चेक कर सकते हो। और ये आप जो है हर एक पर्टिकुलर कंट्री के लिए इससे कीवर्ड जो है वो रिसर्च कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन सा कीवर्ड है, कौन सा keyword tool है, कौन सा एक्सटेंशन है। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जिस keyword research tool की बात कर रहा हूँ, जिस एक्सटेंशन की बात कर रहा हूँ, उसका नाम है live keyword by B I Q, ठीक है। इसको आपको यहाँ पे सर्च करना है। सर्च करोगे तो ये जो है इसका एक्सटेंशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आपको इसको जो है अपने क्रोम में ऐड कर लेना है। तो इसको आप ओपन कर लेना। ओपन करोगे तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे आएगा। तो इसमें देख लेते हैं सबसे पहले इसकी क्वालिटी क्या क्या है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसके बारे में ये पूरा दिया हुआ है कि किस तरह से ये keyword research करता है। उसके अलावा यहाँ पे आपको देखिए, अगर इसका ओवरव्यू अगर आप देखोगे तो ये जो है वो कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम बताता है, सीपीसी बताता है, competition for Google search engine result pages, ठीक है, इसके बारे में बताता है। तो यहाँ पे और ये जो है वो बिल्कुल फ्री है, ठीक है, इस ये पेड नहीं है, बिल्कुल फ्री है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको ये देता है। जैसे कि आपने कीवर्ड एवरीवेयर यूज़ किया होगा, तो जैसे कीवर्ड एवरीवेयर जो है वो काम करता था, तो उसी तरह से ये जो एक्सटेंशन है वो काम करता है। लेकिन कीवर्ड एवरीवेयर पेड हो चुका है तो इसलिए उसको हम यूज़ नहीं कर सकते, तो उसके जगह पर ये एक उसका बेस्ट अल्टरनेटिव है। तो आप जो है इसको अपने ऐड टू क्रोम आप करोगे और ऐड टू क्रोम करके यहाँ पे ऐड एक्सटेंशन कर लोगे तो ये आपके क्रोम में ऐड हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको जो है अभी इसमें जो है वो इसका एपीआई की जो है वो आपको डालना पड़ेगा, तब जाकर के ये एक्टिवेट होगा, ठीक है। तो एपीआई की कैसे लेना है, तो एपीआई की कैसे लेना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो आपका एक्सटेंशन यहाँ पे डाउनलोड हो चुका होगा तो उसको आप क्या करोगे, अपने एक्सटेंशन में जाओगे और यहाँ पे पिन कर दोगे तो ये यहाँ पे दिखने लगेगा। अब आप इसको जब ऑन करोगे तो यहाँ पे देखिए ये लैंग्वेज जो है, लोकेशन जो है वो यूएस का है। और यहाँ पे तो पहले अब यहाँ पे आपको क्या करना है, view advance setting, advance setting पे आपको जाना है। तो यहाँ पे get free live keyword API, ठीक है, तो ये आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो ये आपको जो है एपीआई की यहाँ पे आपको दे देगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है कि लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आप या तो फेसबुक यूज़ कर सकते हो, गूगल यूज़ कर सकते हो, या फिर अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल सकते हो। ईमेल आईडी और पासवर्ड आप जब भी डालें अपना पासवर्ड हमेशा डिफरेंट रखें, ठीक है। पासवर्ड जो है वो सेम जो जीमेल का पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे नहीं डालना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे साइनअप कर लेना है। तो पहले मैं साइनअप कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे आप एपीआई की ले सकते हो और कैसे यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे आप जैसे अकाउंट बना करके साइन अप करोगे तो आपको जो है सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख जाएगा योर एपीआई की। इस एपीआई की को आपको कॉपी कर लेना है। आप इस एपीआई को यहाँ से कॉपी कर लोगे, ठीक है। तो एपीआई की और कॉपी करने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपना यहाँ पे आपको एपीआई की जो है वो वैलिडेट करना है। ये देखिए यहाँ पे इंटर योर एपीआई की, तो यहाँ पे आपको अपना एपीआई की डालना है और वैलिडेट एपीआई की पे क्लिक कर देना, तो आपका एपीआई की वैलिडेटेड सक्सेसफुली का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो अब आपका जो है ये आपका जो keyword research वाला जो ये एक्सटेंशन है वो वो अब जो है वो लाइव हो चुका है। तो यहाँ पे आपका जो keyword research tool है वो अब लाइव हो चुका है। अब आप गूगल पे आराम से उससे जो है keyword research कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे, अब आप क्या करोगे कि गूगल पे आओगे और यहाँ पे आप जो है अब कुछ भी सर्च करोगे। जैसे कि मान लीजिए आपको अफिलिएट मार्केटिंग पे कोई आर्टिकल लिखना है, उसके लिए keyword research करना है, तो यहाँ पे आप जो है इसको अफिलिएट मार्केटिंग लिख के इंटर करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि अफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड जो है वो Keywords आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक। तो ये देखिए जैसे ही मैंने अफिलिएट मार्केटिंग लिख करके यहाँ पे जो ये देखिए जैसे ही डाउन यहाँ पे मैं आया तो यहाँ पे देखिए कीवर्ड यहाँ पे मुझे मिल गए हैं, ठीक। मैंने जो अफिलिएट मार्केटिंग लिख के यहाँ पे सर्च किया तो अफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड Keywords मुझे यहाँ पे मिल गए और यहाँ पे देखिए रिलेटेड Keywords यहाँ पे जो है वो इतने Keywords ये आपको देगा, ठीक है। तो इसमें आपको वॉल्यूम दे रहा है, सीपीसी दे रहा है और कंपटीशन दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए अफिलिएट मार्केटिंग वेबसाइट्स जो है इसका वॉल्यूम चौबीस सौ है और C P C seven point two nine dollar है और कंपटीशन फिफ्टी फाइव परसेंट है। अफिलिएट मार्केटिंग अमेजन जो है इस पे देखिए four four thousand four hundred volume है, four point four three C P C है, ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो कंपटीशन है, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है ये पूरा डेटा दे देता है और आपको पता चल जाता है कि आपको किस तरह का कौन से कीवर्ड यूज करने हैं। अब जैसे यहाँ इसी में आप देखोगे तो ये कितने अच्छे अच्छे Keywords आपको दिया हुआ है। जैसे कि देखिए how to start affiliate marketing, इस पर ट्वेंटी नाइन हंड्रेड जो है वो वॉल्यूम है और ये जो है फोर पॉइंट टू नाइन जो है वो डॉलर यहाँ पे सीपीसी है। ये देखिए यहाँ पे ट्वेल्व डॉलर सीपीसी ये दे रहा है किस वाले ये अफिलिएट मार्केटिंग कंपनीज पे, ठीक है, और थाउजेंड इसका वॉल्यूम है। तो अब यहाँ पे कौन से कीवर्ड को आपको टारगेट करना है, तो टारगेट जिसका वो जिसका वॉल्यूम ज़्यादा हो, सीपीसी ज़्यादा हो और कंपटीशन कम हो। तो अगर यहाँ पे आपको टारगेट करना होगा तो अमेजन मार्केटिंग ये जो है अफिलिएट मार्केटिंग अमेजन, इसको आप टारगेट कर सकते हो क्योंकि इसका कंपटीशन ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो इस पर रैंक करने के चांसेस जो है वो काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है वो सर्च करना है। उसके अलावा आप नीचे देखोगे यहाँ पे भी वही सेम सजेशंस ये आपको देगा, ठीक। तो और ये जो है वो किसी पर्टिकुलर कंट्री के लिए दे रहा है, किस कंट्री के लिए आप कर रहे हो उस कंट्री के लिए ये दे रहा है। अगर आप चाहो तो इसका जो है कंट्री चेंज कर सकते हो सेटिंग करके। अब यहाँ पे जैसे कि आपको कंट्री चेंज करना है तो कंट्री चेंज करने के लिए आप क्या करोगे कि यहाँ पे क्लिक करोगे और ये देखिए ये पर्टिकुलरली यूनाइटेड स्टेट्स के लिए ये जो है वो ट्रैक कर रहा है। अगर आपको जो है किसी दूसरे कंट्री के लिए करना है तो आप उसको टारगेट कर सकते हो। जैसे कि ये यूनाइटेड स्टेट्स के लिए कर रहा था, अभी आपको इंडिया के लिए करना है तो आप यहाँ से इंडिया टारगेट कर लोगे, ठीक है। तो अब इंडिया टारगेट कर लोगे और फिर से इसको जो है वो रिफ्रेश करोगे तो ये जो अब जो कीवर्ड देगा वो इंडिया के लिए देगा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इसने जो Keywords जो दिया है अब वो पहले से अभी डिफरेंट है या नहीं है।
तो यहाँ पे देखिए अभी इसमें आप देखोगे तो इंडिया में ये कीवर्ड्स जो है बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अफिलिएट मार्केटिंग अमेजन यूएस में इसका जो है 2000 समथिंग था जो हमने देखा, लेकिन यहाँ पे इंडिया में इसकी वॉल्यूम जो है बाईस हज़ार है, ठीक है। आप देख सकते हो इस पे इस पे चार हज़ार और सीपीसी जो है यहाँ पे इंडिया में लो है, ठीक। यूएस में सीपीसी ज़्यादा था और इंडिया में सीपीसी लो है। यहाँ से आपको सिक्स टू टेन जो है वो कीवर्ड जो है वो बिल्कुल फ्री में मिल जाते हैं, ठीक। तो ये चीज़ आपको यहाँ से मिल जाता है। इस तरह से आप जो है कीवर्ड्स यहाँ से फ्री में जो है कम से कम दस कीवर्ड तो आप निकाल लोगे, ठीक। उसके अलावा आपको नीचे यहाँ पे भी कीवर्ड सजेस्ट यहाँ पे सजेशन यहाँ पे मिलता है। उसके अलावा आप जो है और कीवर्ड्स जो है यहाँ पे अफिलिएट मार्केटिंग जो है तो इसका भी सजेशंस यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा, ठीक है। इतने सारे कीवर्ड्स आपको मिल जाएंगे। तो अब ये जो डेटा दे रहा है वो पर्टिकुलर एक्यूरेट डेटा दे रहा है या नहीं दे रहा है, इसको कैसे हम चेक करेंगे। तो अब जैसे कि मैंने अफिलिएट मार्केटिंग लिख के यहाँ पे सर्च किया तो सेम चीज़ हम आरएफ पे लिख के सर्च कर लेते हैं कि सेम डेटा जो है सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अफिलिएट मार्केटिंग आरएफ के लिए लिख के सर्च किया है, वो भी इंडिया में, इंडिया के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि डेटा जो है वो इसने तो आरएफ में तो खैर आपको पता ही है ये काफ़ी अच्छा टूल है और इसका पेड वर्जन तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन इसमें जो डेटा जो आ रहा है उसके बारे में हम देख लेते हैं कि डेटा लगभग सिमिलर होना चाहिए। अगर डेटा सिमिलर होता है तो ये टूल काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे अब आरएफ में आप जाओगे तो ये देखिए यहाँ पे आपको जो है वो सेम कीवर्ड्स जो हैं वो आपको मिल जाएंगे लगभग। मैं आपको बता दूं, जैसे कि देखिए अफिलिएट मार्केटिंग वेबसाइट्स यहाँ पे आप देखोगे 5.8 के है और यहाँ पे आपको सीपीसी जो है 1.50 मिलता है, ठीक। तो और सेम यहाँ पे जो मैंने सर्च किया तो अफिलिएट मार्केटिंग वेबसाइट्स, तो डेटा इसका भी वॉल्यूम जो है 4400 बता बता रहा है। तो आप देख सकते हो कि लगभग नियरली जो है वो सेम है और कंपटीशन भी 59% बता रहा है, ठीक। उसके अलावा अफिलिएट मार्केटिंग अमेजन जो है इस पर क्या डेटा है ये भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको अफिलिएट मार्केटिंग अमेजन जो है ये देखिए यहाँ पे है 59, यहाँ इसका जो कंपटीशन है 11,000 जो है वो इसका है, 19,000 19,000 जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं 11,000 इसका वॉल्यूम है, 19,000 यहाँ पे जीवी है, ठीक है, ये ग्लोबल सर्च वॉल्यूम। तो ये और इस पे जो सीपीसी है 0.8 है, ठीक। तो अब यहाँ पे भी हम देख लेते हैं, जैसे अफिलिएट मार्केटिंग अमेजन, इस पे देखिए वॉल्यूम जो है वो 22,000 बता रहा है, सीपीसी जो है फोर जीरो पॉइंट फोर नाइन है और कंपटीशन इतना बता रहा है। तो मतलब लगभग मिला के आपको आइडिया हो जाएगा कि जो आरएफ पे जो बता रहा है और जो इस पे बता रहा है, तो लगभग ये है कि जो आरएफ पे बता रहा है सेम उससे मिल मतलब रिलेटेड उसके आसपास का जो ये दे रहा है, ठीक है, आपको डेटा, ठीक। तो इससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आप जो है इस टूल को यूज़ करके free keyword research आप आराम से कर सकते हो। तो इसलिए फ्रेंड्स ये जो है फ्री टूल आप आराम से यूज़ करो, आपको free keyword research करने में काफ़ी हेल्प करेगा और इससे जो है आप आराम से 10 कीवर्ड तो निकाल लोगे, ठीक है। उसके अलावा और सजेस्टेड कीवर्ड आप नीचे से और यहाँ से निकाल लोगे। तो ये आपके लिए जो अगर आपके पास कोई free keyword research tool नहीं है तो आपके लिए ये काफ़ी आसान होगा कि आप इसको यूज़ करोगे और बहुत ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं होगा। जब गूगल पे आप रिसर्च कर रहे होगे उसी समय आप जो को जो है वो कीवर्ड का आइडिया लग जाएगा, तो बाकी दूसरे टूल्स पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके अलावा मैंने जो है वो अपने चैनल पे keyword research के बारे में और भी वीडियोस मैंने बता चुका हूँ, की सजेस्ट के बारे में मैंने बताया हुआ है और दूसरे टूल्स के बारे में भी मैं बता चुका हूँ। तो आप जो है उसको यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि आप देखो यहाँ पे advance keyword research ये आप देखो मैंने बताया हुआ है। उसके अलावा और भी नीचे आप आओगे तो आपको keyword research से रिलेटेड बहुत सारे जो है वो यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे keyword research से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे देखिए, तो आप उसको देख सकते हो, देख करके आपको बहुत सारे टूल्स के बारे में आइडिया लग जाएगा। सारे जो मैंने बताया सब फ्री टूल्स के बारे में बताया है। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और समझ में आ गई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं जो भी जो भी आपके क्वेरीज होंगे मैं उसका आंसर दे दूंगा। बाकी मिलते हैं अपना नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।